Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Tazmeen Pathan, your science educator for class 9th and for class 10th. तो भाई जैसे कि मैंने आपको अभी अभी बताया कि मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ की साइंस, और पढ़ाने नहीं वाली हूँ, पढ़ा रही हूँ, और बहुत अच्छे से हमारी नाइन्थ टेंथ की साइंस भी चल रही है। स्टूडेंट्स आपको पता है कि Magnet Brains आपको हाई क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड कराता है बेटा। अगर आप लोग CBSE बोर्ड से आते हैं, हम आपको केजी से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की free of cost classes provide कराते हैं। और अगर आप लोग स्टेट बोर्ड से आते हैं, जैसे कि MP board, UP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्व तक की free of cost classes. Students अगर आपको ई बुक्स एंड E-Notes चाहिए, उसका लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाइए और जल्दी से जाकर उसको ग्रैब कर लीजिए। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं through YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. तो हमें इन सब के थ्रू फॉलो भी कर लीजिए, जिससे आपको क्या मिले, एक पर्टिकुलर टाइम पर पर्टिकुलर वीडियो अच्छी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के साथ मिल, मिलती रहे। ठीक है, तो स्टूडेंट आपको पता है कि अभी तक हम लोगों ने, मतलब अब तो बस समझ लो खत्म है चैप्टर, ठीक है, corrosion, corrosion के बाद अलॉय, खत्म चैप्टर, मतलब कि हम बिल्कुल चैप्टर के एंड पर आ चुके हैं। तो इसी बात पर भाई बधाई हो सबको, हाँ, क्योंकि हमने शुरू से स्टार्ट किया था फिजिकल प्रॉपर्टीज से, फिर हमने chemical properties, ionic compound, covalent compound, इन सबको देखा, प्रॉपर्टीज देखी इन सबकी, मेटल्स और Non-Metals कैसे रिएक्ट कर रहे हैं ये सब देखा, रिएक्टिविटी सीरीज को देखा, फिर स्टूडेंट हमने अकरेंस ऑफ मेटल को देखा कि मेटल कैसे आपको मिल रहे हैं, ठीक है। और आज का सेशन जो होगा बेटा, आज का जो हमारा धमाकेदार सेशन होगा उसमें हम लोग देखेंगे बेटा किसको, corrosion को। किसको देखेंगे? corrosion को आज हम लोग देखने वाले हैं। और corrosion देखने के बाद अब आप देखें, अब आप बोलेंगे अरे मैम ये इतना आसान था। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को हमेशा डाउट रहता है मैम corrosion होता क्या है। हमेशा rusting of iron तो सुना है, बट क्या पता है कि वही corrosion है, मतलब जंग लगना corrosion है क्या मैम? हर मेटल को जंग लग जाएगा? हाँ बताओ बताओ बताओ, लगेगा या नहीं लगेगा? Let's see. चलिए स्टूडेंट, तो आज का सेशन ही इस बात पर है कि आपके corrosion से रिलेटेड जितने भी डाउट्स हैं उन सबको मैम आज क्रिस्टल एंड क्लियर कर देने वाली हैं। तो जल्दी से आपका पहला काम क्या है, सेशन को लाइक करना और रेड हार्ट को कमेंट करना, क्योंकि जब आप रेड हार्ट कमेंट करते हैं बेटा तब हमें मिलती है, क्या बोल सकते हैं हम उसको, देयर अ, वो होती है ना किक मिलती है, तो मेरे को एक काम में किक मिलती है और मैं चाहती हूँ कि मैं और भी अच्छा कंटेंट आपके लिए लेकर आऊँ। तो स्टूडेंट चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो आपको पता है कि अगर मेटल रिएक्टिव हो, अगर मेटल आपका रिएक्टिव हो, अब द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि वो रिएक्टिव क्यों है, क्योंकि मैम वो स्टेबिलिटी चाह रहा है। मैंने आपको एक बात बताई थी बेटा कि कोई भी एटम है, ठीक है, या कोई भी मेटल है, वो रिएक्ट कर रहा है, ठीक है, वो इसलिए कर पा रहा है क्योंकि वो स्टेबिलिटी चाहता है, स्टेबिलिटी, और ये स्टेबिलिटी के लिए ही वो रिएक्टिव है। जैसे कि मैं बात करूं आपसे कि सोडियम कभी भी आपको फ्री स्टेट में नहीं मिलेगा, क्यों? कुछ सोचा कभी क्यों? क्योंकि मैम अगर हम देखें थोड़ा सा सोडियम के बारे में, तो सोडियम जो होता है हमारा एन ए, मतलब ये मेटल नहीं है, मतलब आई एम जस्ट सेइंग कि मैं वैसे बता रही हूँ कि कैसे रिएक्शन का है, ये मेटल ही, बट मैं इसको corrosion से रिलेटेड नहीं बता रही, एक बात बता रही हूँ। तो ये सोडियम है आपके पास, तो सोडियम जो है बेटा, सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन इसके पास एक्स्ट्रा होता है। आपको पता है बेटा कि there is a eight electron system या फिर two electron system. Eight electron system मतलब अगर आपके आउटर मोस्ट शेल में एट इलेक्ट्रॉन सिस्टम, एट इलेक्ट्रॉन्स पूरे हैं तो वो एक इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन के अंदर चला जाता है एटम। और जब वो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन में चला जाता है तो एट इलेक्ट्रॉन्स होने के बाद एक स्टेबिलिटी आ जाती है एटम्स में। जब उनके आउटर मोस्ट में एट होते हैं तो वो आप किसी से रिएक्शन नहीं करना चाहते, ठीक है। जैसे इनर्ट गैसेस, वो इनर्ट क्यों हैं, वो अनरिएक्टिव क्यों है, क्योंकि उनके एट इलेक्ट्रॉन्स कंप्लीट हो चुके हैं, तो वो नहीं चाहती कि रिएक्शन हो, ठीक है। बट जैसे मैं सोडियम की बात करूं तो बेटा सोडियम के आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, तो ये एक इलेक्ट्रॉन इसको बहुत ही प्रॉब्लम दे रहा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि स्टूडेंट ये देखो ऐसा होता है ना, सोडियम का क्या होता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको पता है दो आठ एक, तो मतलब कि एक इलेक्ट्रॉन अगर ये चला जाए तो ये जो आठवां, ये जो एट है ना, इस एट एक चला जाएगा तो एट बचेंगे आप फिर, तो मतलब जो उसकी आउटर मोस्ट शेल होगी वो एट इलेक्ट्रॉन वाली हो जाएगी, तो वो स्टेबल हो जाएगा, हो जाएगा नहीं हो जाएगा, मानते नहीं मानते, नियॉन जैसी कॉन्फ़िगरेशन मिल जाएगी इसको, ठीक है बिल्कुल। तो मतलब वो इसलिए इस एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर देगा। तो बेसिकली वो रिएक्टिव हैं क्योंकि वो स्टेबल होना चाहते हैं, बस सिंपल सी बात यह है। कोई भी रिएक्टिव कब तक है बेटा, जब तक वो स्टेबल नहीं होता। जैसे ही वो स्टेबल होगा वो रिएक्टिव नहीं रहेगा, वो अनरिएक्टिव हो जाएगा, ठीक है। और यही जिंदगी का भी रूल होता है, हम जब तक ही रिएक्टिव होते हैं जब तक हम स्टेबल नहीं हो रहे हैं, हम जैसे स्टेबल होते हैं हम अनरिएक्टिव होना शुरू हो जाते हैं। हाँ, तो स्टूडेंट आपको ये तो समझ में आ गया कि मैम ऐसा क्यों हो रहा है। तो हम देखते हैं बेटा मेटल, इफ अगर आपका मेटल रिएक्टिव है तो हम ये देखते हैं उसका सरफेस जो होता है ना, उसका जो ऊपर का सरफेस रहेगा आउटर सरफेस, उस पर ना अटैक करेगा मॉइस्चर। क्या? एयर और वाटर। मॉइस्चर क्या होता है बेटा, जिसमें oxygen and water, oxygen and water का जो मिक्सचर होगा वो होगा आपका क्या, मॉइस्चर। तो मॉइस्चर उस पर अटैक करता है, जो एटमॉस्फेयर में होता है मॉइस्चर, वो उस मेटल के सरफेस को अटैक करता रहता है, जिसकी वजह से हम देखते हैं बेटा वो धीरे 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 वो मेटल गलता चला जाता है, मतलब कि गलता मतलब कि वो मॉइस्चर उस मेटल को खाना शुरू कर देता है, ठीक है। So the metal reacts with oxygen of air and water vapour of air forming compound on its surface. तो हम ये देखते हैं बेटा कि वो जो आपका मेटल होगा, क्या वो जो आपके पास मेटल होगा ये किससे रिएक्शन करेगा, ऑक्सीजन से और मॉइस्चर से। This is what, this is moisture. तो हम ये देखेंगे बेटा जब ये ऐसे रिएक्शन करेगा तो यहाँ से क्या करेगा, अपने ऊपर कुछ लेयर का फॉर्मेशन कर लेगा, जैसे ऑक्साइड, सल्फाइड, कुछ भी हो सकता है। जरूरी नहीं यहाँ पे ऑक्सीजन ही हो, यहाँ पे एयर का, एयर में तो बहुत सारी गैसेस प्रेजेंट होती है ना, उन गैसेस से रिएक्शन करके यहाँ से क्या करेगा बेटा, यहाँ से कुछ लेयर्स का फॉर्मेशन कर लेगा अपने सरफेस के ऊपर, ठीक है। So the formation of these compounds tarnish the metal. Tarnish होता है बेटा, डल कर देंगे वो उसको, उसकी चमक उड़ा देंगे। आपको पता है मेटल्स बहुत ज़्यादा क्या होते हैं बेटा, लस्चरस होते हैं। लस्चरस का मतलब क्या होता है, चमकीले होते हैं। तो अगर वो चमकीले होते हैं और जब उनके ऊपर ये लेयर बननी शुरू हो जाएगी बेटा, तो हम वहाँ पे क्या देखेंगे कि वो टार्निश होने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। That is it makes the surface of metal appear dull. इसकी वजह से हम क्या देखेंगे बेटा यहाँ पे कि जो आपका मेटल है उसका सरफेस कैसा हो जाएगा, डल हो जाएगा। So the compounds formed on the surface of the metal are usually porous. तो हम यहाँ देखेंगे बेटा कि जो कंपाउंड्स होंगे फिर वो कैसे हो जाएंगे, पोरस हो जाएंगे, छेदीले हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि मेटल निकलता गल रहा है ना वहां पे, देखो ना यहाँ पे the compounds formed on the surface, जो सरफेस पर कंपाउंड बनेगा वो यूजुअली पोरस होगा and gradually fall from the surface of metal, और मेटल के सरफेस से गिरता रहेगा। अब सबसे अच्छा एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ यहाँ पे किसका, आयरन का। सबने देखा है लोहा, उस लोहे पे जंग लगा हुआ भी आपने देखा है। जंग क्या होता है? वो रस्ट जो होती है। तो आप देखते हैं बेटा रेड कलर का एक कंपाउंड जम जाता है, वो जब आप ऐसे उसको टच भी करते हैं ना, वो झड़ता है वहां से, निकल जाता है वो। क्यों? क्योंकि बेटा वो पोरस होता है, वो ग्रेजुअली निकलता रहता है वहां से। And then the metal underneath is attacked by air and moisture, और इस तरीके से मेटल पर अटैक होता रहता है, ठीक है। क्या होता है ये? तो the process go on and on. अब ये प्रोसेस हमेशा चलता रहेगा, चलता रहेगा। So the action of air and water gradually eat up the whole metal. और इसी तरीके से एयर और ऑक्सीजन मिलकर, क्या एयर और वाटर मिलकर उस मेटल को खा जाएंगे पूरी तरीके से, ठीक है। और वो मेटल इतना वीक हो जाएगा कि वो उसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी और वो किसी भी वेट को होल्ड नहीं कर पाएगा, ठीक है। At some places specially in industrial areas there are some acidic gases. आपको पता है बेटा जैसे इंडस्ट्रियल एरियाज जो होते हैं वहाँ पे कुछ एसिडिक गैसेस रिलीज होती हैं in the air which mix with rain water, जो वाटर के साथ मिक्स करेंगे, जैसे S O two, C O two, ये वाटर के साथ मिक्स होती हैं to form chemical such as acids. और यहाँ से क्या बनाती हैं बेटा, ये एसिड्स का फॉर्मेशन करती हैं, ठीक है। So these acids also attack the surface of metal and eat them up slowly. और ये एसिड्स जो होते हैं बेटा ये भी उस मेटल को अटैक करते हैं और उसको धीरे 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 खाना शुरू कर देते हैं, ठीक है। तो ये मेटल्स भी खा रहे हैं, मतलब मेटल को खा रहे हैं कौन? एयर और वाटर, है ना, ये एसिड्स, ये सब मेटल को खा रहे हैं, ठीक है। मतलब मेटल धीरे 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 गलता जा रहा है। So the eating up of metals by the action of air, moisture and chemicals, इसी को बेटा बोलते हैं क्या? corrosion. ये मेटल के सरफेस को, ये जो खा रहे हैं ना मिलके, मॉइस्चर आपका क्या केमिकल्स, ये जो मिलके खा रहे हैं उस मेटल के सरफेस को, इसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा? इसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं corrosion. क्या बोलते हैं हम इस प्रोसेस को? हम इस प्रोसेस को बोलते हैं corrosion. समझ में आया? समझ में आया नहीं समझ में आया? जल्दी बताइए। आ गया होगा अब तो समझ में। अगर आ गया तो बेटा इसी बात पर रेड हार्ट कमेंट कर दो, सेशन को भी लाइक कर दो। So most of the metals corrode, ज्यादातर बेटा मेटल्स आपके कोरोड होते हैं जब वो आपके डैम्प एयर में, मतलब जहाँ पे मॉइस्चर हो, जब वो वहां पे रखे जाते हैं या रखे रहते हैं तो वो कोरोड हो जाते हैं। कोरोड मतलब के एयर और मॉइस्चर उनके ऊपर अटैक कर देता है, जिसकी वजह से उनके सरफेस पर एक लेयर बन जाती है और वो लेयर क्या करती है, वो ग्रेजुअली निकलती रहती है और मेटल भी मतलब के साथ में निकलता रहता है, मतलब वो गलने लगता है, ठीक है। So for example iron metal, देखो iron metal corrode when kept in damp air. हम ये देखते हैं बेटा जब आप आयरन मेटल को कहाँ रखते हो, डैम्प एयर में रखते हो, तो वो कोरोड हो जाता है। Uh, for a considerable time, when an iron object is kept in a damp air for considerable time, then a red brown substance called rust is formed on its surface. जैसे एग्जाम्पल में मैं यहाँ पे लूँ, मान लो मैंने एक कील ले ली, ठीक है, this is the like iron nail here. तो आपने बेटा ये सबसे इजी देखा होगा कि इसके ऊपर आपको ना ऐसे ऐसे आपने देखा होगा ऐसे एक रेड कलर का पाउडर सा देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। वो रेड कलर का पाउडर क्या है? ये रेड कलर का पाउडर है रस्ट। क्या है ये? ये रस्ट है। तो रस्ट बना कैसे बेटा? ये ऑक्साइड है आयरन का। क्या? ये आयरन का ऑक्साइड है। हम देखते हैं कि जो आपका आयरन होता है बेटा वो मॉइस्चर से रिएक्ट कर जाता है, और जब ये मॉइस्चर से रिएक्ट कर जाता है तो ये बनाता है यहाँ से F E two O three dot X water. तो पहले तो ये आयरन था, बट अब ये हो गया आयरन का ऑक्साइड, आयरन का ऑक्साइड। और ये जो आयरन का ऑक्साइड है बेटा, यही है वो रस्ट। क्या यही है वो रस्ट जो किस कलर की होती है बेटा? रेडिश ब्राउन कलर की। किस कलर की होती है आपके पास? रेडिश ब्राउन कलर की आपकी होती है, ठीक है। और आपने देखा भी होगा भाई, जंग तो नॉर्मल है हर जगह, जहां पर भी आप आयरन देखते हैं वहां पे आपको जंग लगा हुआ मिल ही जाता है। मिलता है नहीं मिलता है? यस मैम, मिल जाता है बिल्कुल। So rust is a soft and porous. Rust काफी सॉफ्ट होता है, पोरस होता है, and it gradually falls off from the surface of iron object. और इस कील से जब आप देखोगे, जब आप इस कील को पकड़ोगे ना, तो इसको ऊपर से जब आप ऐसे छुटाने की कोशिश करोगे तो रस्ट इजिली छूट जाता है। And then the iron below start corroding, और फिर वापस से जो नीचे वाला आयरन होता है वो वापस से कोरोड होना शुरू हो जाता है, है ना। पहले क्या करा आ, इस मॉइस्चर ने, ये जो मॉइस्चर था आपका यहाँ पर, ठीक है, ये क्या था, ये आपका जो मॉइस्चर था, इस मॉइस्चर ने क्या काम करा, इस मॉइस्चर ने ये काम करा, पहले तो इसको कोरोड किया, फिर वो रस्ट सॉफ्ट होता है और इजीली रिमूव हो जाता है, ग्रेजुअली रिमूव हो जाता है, तो वो रिमूव हो गया। देन जो अंदर वाला आयरन था, फिर उससे मॉइस्चर ने रिएक्शन करी, फिर आयरन का ऑक्साइड बनाया, फिर वो निकल गया, फिर जब वो निकल गया दोबारा रिएक्शन करी, तो ऐसे धीरे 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 हम ये देखते हैं कि आयरन जो है आयरन ऑक्साइड की फॉर्म में वहां से निकलना शुरू हो जाता है और एट द एंड मेटल आपका खत्म होने लगता है, ठीक है। और यही जो प्रोसेस है बेटा, इसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं corrosion. क्या बोलते हैं इसी प्रोसेस को? corrosion बोलते हैं। You can take the screenshot of the site. Done, move ahead. Okay, let's move ahead. So corrosion of iron is a continuous process which ultimately eat up the whole iron object. तो corrosion जो है आयरन का, ये कंटिन्यूअस प्रोसेस होता है बेटा, जिसमें धीरे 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 पूरा का पूरा आयरन का जो ऑब्जेक्ट होता है वो खत्म हो जाता है। The corrosion of metals is highly undesirable process. क्या होता है बेटा, ये बिल्कुल अनडिजायरेबल प्रोसेस होता है भैया, नहीं चाहिए। बहुत तुम्हें, आपको पता है बहुत नुकसान होता है corrosion से गवर्नमेंट को। क्यों? ब्रिजेस बना रहे हैं, है ना, कंस्ट्रक्शन मटेरियल में आयरन का ही यूज़ कर रहे हैं, और उस पर क्या लग रहा है, उस पर लग रहा है रस्ट। तो अगर उस पर रस्ट लग रहा है बेटा तो वो वीक हो रहा है, और वीक हो रहा है तो चांसेस हैं कि भाई बिल्डिंग्स गिर जाएंगी, सब चीज़ गिर जाएंगी। तो हम आया मतलब कि गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ता है उनको मेंटेन करने के लिए, भैया इस पर रस्ट ना लगे। हाँ, और उसका भी मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप रस्ट को प्रिवेंट कर सकते हैं। आज का पूरा सेशन corrosion पे जाएगा, सिर्फ आयरन मेटल का ही नहीं, सारे मेटल्स का हम लोग यहाँ पे corrosion देखेंगे, जैसे सिल्वर का भी देखेंगे, गोल्ड कोरोड होता है नहीं होता ये भी देखेंगे, सबसे कम लीस्ट कोरोड मेटल कौन सा है, ये सारी चीज़ें आज का सेशन में हमारी रहेंगी। So a large amount of metal is lost every year. मैंने बताया आपको कि जो मेटल्स का लार्ज अमाउंट होता है वो हमेशा खत्म हो जाता है because of corrosion. In general the more reactive metal is the more readily corrode. तो जो ज्यादा रिएक्टिव मेटल होगा बेटा वो इतनी ही जल्दी कोरोड हो जाएगा। The corrosion of iron is called rusting. तो ये rusting of iron क्या है? corrosion ही है, बस आयरन के लिए इसके लिए अलग वर्ड यूज कर लिया इन लोगों ने, रस्ट, ठीक है। So while other metals are said to corrode, iron metal is said to rust. तो हम बोलते हैं कि सिल्वर कोरोड होगा बट आयरन पे रस्ट लगेगी। क्या? सिल्वर को हम बोलेंगे corrosion of silver, आयरन को हम बोलते हैं rusting of iron. समझ गए? ठीक है, तो आते हैं बेटा rusting of iron. तो मैंने आपको बताया कैसे होता है rusting of iron. जब आयरन की ऑब्जेक्ट आप डैम्प एयर में छोड़ देते हैं for a considerable time, it get covered with a red brown flaky substance, मतलब जो झड़ता रहता है, फ्लेक्स होते हैं उसके, जिसको हम बोलते हैं rust. So this is called rusting of iron. इसी को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा? इसी को हम लोग बोलते हैं rusting of iron. During the rusting of iron, जब rusting of iron होता है बेटा, आयरन मेटल जो होता है वो oxygen of air in presence of water, मतलब वही मॉइस्चर के साथ रिएक्शन करके क्या बना लेता है बेटा, F E two O three dot X water, मतलब आयरन का ऑक्साइड बना लेता है। The, this hydrated iron oxide is called rust. मैंने ये चीज दिखाई थी ना आपको, याद आ रही है नहीं आ रही रिएक्शन? हाँ भाई याद आ रही है। जब आपका आयरन ने किसके साथ रिएक्शन करी, ऑक्सीजन और वाटर के साथ, तो मतलब ये तो है मॉइस्चर, ये क्या है बेटा, यही है आपका मॉइस्चर, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा F E two O three dot X water. तो this is called, this is called rust. And rust क्या है, आयरन का ऑक्साइड, आयरन ऑक्साइड। और ये कैसा है, ये हाइड्रेटेड है। हाइड्रेटेड मतलब कि इसमें पानी है, ठीक है। हाइड्रेटेड का मतलब क्या हो जाएगा बेटा, हाइड्रेटेड का मतलब हो जाएगा आपका पानी, ठीक है, देख लो ना, हाइड्रेटेड मतलब वाटर है उसके अंदर प्रेजेंट। तो rust is mainly hydrated iron oxide. The number of molecules of water X varies, it is not fixed. अब भाई वाटर तो कितना भी हो सकता है, मान लो क्या पता वाटर ज़्यादा हो या वाटर कम हो, तो इसलिए एक्स से एक्स हम इसलिए लिखते हैं क्योंकि ये आपका कितना भी हो सकता है नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स। समझ गए? इस रिएक्शन को बोलते हैं ना कि एक जगह लिख के चिपका दो कहीं पे, क्योंकि बेटा बोर्ड में हमेशा आती है, हमेशा पूछते हैं rusting of iron, हमेशा, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो इसका, ठीक है, okay. So rust is a red brown in colour. Rust कैसा होता है बेटा आपका, रेड ब्राउन इन कलर का होता है। We have all seen iron nails, screws, pipes and railing covered, railings covered with red brown rust. हमने सब जगह देखा है बेटा, आयरन की नेल्स होती हैं, स्क्रूज होते हैं, पाइप्स होते हैं, इन पे सब पे क्या होता है बेटा, रस्ट ऊपर से कवर रहती है। It is not only the iron which rust, even the steel rust on being expose to damp air. अब आप बोल रहे होंगे स्टील कैसे कर रही है बेटा, स्टील भी तो आयरन से बनी हुई है, आयरन का अलॉय है स्टील, मैं बताऊंगी आपको अलॉयज क्या होते हैं, बट ये थोड़ा कम तेजी से रिएक्शन कर पाती है, मतलब कम तेजी से क्या होती है बेटा, ये कोरोड होती है, ठीक है। Condition necessary for rusting of iron, तो बेटा दो ही कंडीशन नेसेसरी है for the rusting of iron, एक तो एयर का प्रेजेंस होना और एक वाटर का प्रेजेंस होना। क्या एयर और वाटर का प्रेजेंस होना ही रस्टिंग करा सकता है। तो rusting of iron needs both air and water, दस टू कंडीशंस तो आपको मैंने बता ही दिया है, ठीक है, okay. So experiment to show that rusting of iron require both air and water. अब हम क्या करेंगे बेटा, अब हम एक एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करेंगे, जिस एक्सपेरिमेंट से आपको क्या पता चलेगा कि भाई अगर आपको रस्टिंग करानी है आयरन की तो आपको क्या लगेगा, आपको वाटर भी लगेगा और आपको एयर भी लगेगी। तो आपको क्या करना है बेटा, आपको तीन टेस्ट ट्यूब लेनी है, And we take three test tube and put one clean iron nail in each of the three test tube, और तीनों में आपको आयरन नेल को प्लेस करना है, ठीक है। In the first test tube containing iron nail, जो पहली टेस्ट ट्यूब है जिसके अंदर आपने आयरन नेल डाली है, we put some anhydrous calcium chloride. Anhydrous मतलब जिसमें पानी नहीं है, ठीक है, कैल्शियम क्लोराइड आप डालेंगे and close it mouth with a tight cork, और कॉर्क से उसके मुंह को बंद कर देंगे। देखो इस तरीके से टेस्ट ट्यूब लो, टेस्ट ट्यूब में आयरन नेल डालो, देखो देख रहे हो आप यहाँ पे क्या देख रहे हो आप यहाँ पे, आप ये देख रहे हो कि यहाँ पे आपके पास आयरन नेल है और इस आयरन नेल को आपने किस में डाला है, एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड में। एनहाइड्रस का मतलब क्या होता है, एनहाइड्रस का मतलब होता है बेटा के मतलब के पानी नहीं है, क्या पानी नहीं है वहां पे, तो anhydrous calcium chloride is added to absorb water. तो अब ये क्या करेगा बेटा, from the damp air present in the test tube and make it dry. अब ये यहाँ पे आपने एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड क्यों यूज किया है, जिससे जो इस टेस्ट ट्यूब के अंदर थोड़ा बहुत भी डैम्प एयर वगैरह होगी, डैम्प वाटर वगैरह होगा, मतलब कि थोड़ा मॉइस्चर होगा, उसको ये एब्जॉर्ब कर ले। So the iron nail in the first test tube is kept in a dry air, तो मतलब कि बिल्कुल ड्राई एयर है यहाँ पे। This test tube is kept aside for about one week, और आप इसको क्या करो, एक सा-, अ, मतलब कि एक हफ्ते के लिए साइड कर दो, करके ये सारा काम, ठीक है, कर दोगे, ओके मैम, ठीक है। Next in the second test tube containing iron nail we put some, we put boiled distilled water. अब नेक्स्ट वाले में क्या करो बेटा, आयरन नेल डालो और यहाँ पे क्या रख लो, देखो यहाँ पे सिर्फ आपको बॉइल्ड वाटर लेना है, ठीक है, और उसमें आप आयरन नेल को यहाँ पे फिट कर दो, ठीक है, और यहाँ पे आप ऑयल की लेयर लगा देना जिससे ऑक्सीजन अंदर ना आ सके, क्योंकि ऑक्सीजन अंदर आ गई तो बेचारे को जंग लग जाएगा, किसको, आयरन को, ठीक है, क्योंकि ऑक्सीजन और मॉइस्चर ही तो जंग लगा रहे हैं ना। तो मतलब कि यहाँ पे एयर की एक, अ, मतलब ऑयल की एक लेयर बना लोगे जिससे ऑक्सीजन रिएक्ट नहीं कर पाएगी वाटर से। This is because the process of boiling removes all the dissolve, uh, air from it. अब आपने बॉइलिंग क्यों करी है बेटा, बॉइलिंग आपने इसलिए करी क्योंकि बॉइलिंग करने से हम देखते हैं कि सारी जो डिजॉल्व एयर होती है वो गायब हो जाती है, किससे, वाटर से। So a layer of oil is put over boiled water. अब आप क्या करो, उस बॉइल्ड वाटर के ऊपर लेयर ऑफ क्या डाल दो, अ, ऑयल डाल दो to prevent the outside air from mixing with boiling water, जिससे क्या हो कि जो बाहर की लेयर है बेटा वो आपके वाटर से रिएक्शन ना कर पाए। So in this way the iron nail in the second test tube is kept in air free boiled water. तो आपने दूसरे वाले में क्या करा, बॉइल्ड वाटर तो लिया है बट एयर नहीं है उसमें, क्योंकि आपने, आपको पता है ना बॉइल्ड वाटर में क्या होगा, बॉइलिंग से सारी एयर उतर जाएगी तो उसे पानी बचेगा। So the mouth of this test tube is closed and इसको भी एक हफ्ते के लिए साइड में डाल दो, कर दोगे, okay. So third test tube में क्या करना है, कंटेनिंग आयरन नेल। अब इसमें अनबॉइल्ड वाटर डालो, अनबॉइल्ड वाटर डालो, कोई ऑयल की लेयर लगाने की जरूरत नहीं, बिल्कुल अब निर्दयी बन जाओ, ठीक है। So that about two thirds of the nail immersed in water, ठीक है, और कुछ पार्ट को मतलब कि इतना टू थर्ड मतलब कि इतना क्या करो उसको रख दो पानी में, and rest is above the water, ठीक है। तो आप देखेंगे आप, आपने यहाँ पे एयर और वाटर के अंदर टेस्ट ट्यूब को रखा है, ठीक है, मतलब वो एयर और वाटर, डैम्प एयर ले लिया और वाटर ले लिया यहाँ पे। तो अब आप क्या देखोगे बेटा, अब आप ये देखोगे यहाँ पे क्या देखोगे, देखोगे कुछ ऐसा, एक मिनट, कैसा, ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे, हम लोग यहाँ पे यही चीज़ देखेंगे आपकी, ठीक है। ये आपने दो तीन टेस्ट ट्यूब ले ली थी ना, अब मैं आपको रिजल्ट दिखाती हूँ क्या होगा, ठीक है। अब हमने इसमें आयरन की नीडल डाल दी थी, सब में आयरन की नीडल डाल दो, ठीक है। इसमें हमने क्या लिया था बेटा, इसमें हमने लिया था calcium chloride, anhydrous calcium chloride लिया था। इसमें हमने पूरा पूरी पानी में डाली थी ये, और यहाँ पर एक ऑयल की लेयर, यहाँ पर एक ऑयल की लेयर, ठीक है। और यहाँ पे क्या किया था, यहाँ पे सिंपल वाटर लिया और वाटर में तैरा दिया, सिर्फ हाफ। तो हमने लिया क्या क्या था, देखो इसमें हमने लिया था ये एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड, इसमें हमने क्या लिया था, इसमें लिया था बॉइल्ड वाटर, और इसमें हमने लिया था अनबॉइल्ड वाटर। तो अब ध्यान से एक चीज ऑब्जर्व करना, ध्यान से, एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड क्या करेगा बेटा, ये एब्जॉर्ब कर लेगा मॉइस्चर को, एब्जॉर्ब एब्जॉर्ब मॉइस्चर, क्या करेगा ये मॉइस्चर को आपके एब्जॉर्ब कर लेगा। फिर स्टूडेंट हम लोग देखेंगे जब ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेगा तो यहाँ पर आपको कॉर्क भी तो फिट करनी है, याद रख लेना, कॉर्क भी फिट करनी है यहाँ पे, जिससे भाई कोई एयर वेयर के अंदर एंट्री ना हो जाए, ठीक है। आपने कॉर्क वॉर्क भी फिट कर दी। अब आपने दूसरे वाले में बॉइल्ड वाटर लिया और यहाँ पे एक ऑयल की लेयर भी लगा दी। तो ऐसा आपने क्यों करा बेटा, क्योंकि जो आपका बॉइल्ड वाटर है उसमें कोई ऑक्सीजन नहीं होगी, मतलब कि no air, no air in boiled water. और बेटा ऑयल आपने यहाँ पे क्यों डाला है, जिससे एयर वाटर से रिएक्शन ना कर सके, मतलब कि इसमें सिर्फ आपके वाटर है, ऑक्सीजन नहीं है। बट इस वाले में हम देखेंगे तो आपने अनबॉइल्ड वाटर लिया है जिसके अंदर एयर है, है ना, और यहाँ पर आपकी डैम्प एयर होगी, डैम्प मतलब कि जिसमें मॉइस्चर होगा, कि वाटर वगैरह है यहाँ पे। तो आप देखेंगे जब आप एक हफ्ते बाद इनको छोड़ देंगे तो आप देखेंगे कि कुछ ऐसा जुबा आपको मिलेगा यहाँ पे। मतलब ये क्या था, मतलब कि ये बेटा कि आपके पास जो A B C test tube थी उसमें से जो आपके पास सी वाली टेस्ट ट्यूब थी उस पर रस्ट लग जाएगा। क्या लग जाएगा, रस्ट लग जाएगा। मतलब कि मैम आपको ये चीज पता है, इसमें ना तो इसमें तो था ही नहीं, कोई मॉइस्चर ही नहीं था इसके अंदर, इसके अंदर वाटर था बट एयर नहीं थी, इसके अंदर बेटा एयर भी था और वाटर भी था, ठीक है। इसी वजह से हमने क्या देखा बेटा, यहाँ पे, यहाँ पे हुआ क्या होगा, आयरन ने रिएक्शन करी होगी मॉइस्चर से, ऑक्सीजन और वाटर से, तो ये मॉइस्चर होता है ना आपका, जब रिएक्शन करी तो इसने बनाया होगा आयरन का ऑक्साइड, और ये आयरन का ऑक्साइड ही तो रस्ट है जो आपको नेल के ऊपर दी जाएगी। इसका मतलब इस एक्सपेरिमेंट से हमें ये चीज पता चल गई कि भाई अगर आपको रस्टिंग करानी है आयरन की तो आपको मॉइस्चर तो लगेगा। क्या मॉइस्चर तो आपको लगेगा। समझ में आ गया वाला पॉइंट? चलो स्क्रीनशॉट ले लो आप इसका, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। समझ गए? ओके मैम समझ गए। तो आपको कंक्लूजन भी इसका समझ में आ गया है, ठीक है। सो हम ये देखेंगे कुछ, अ, एक हफ्ते बाद पहले वाले में कोई रस्ट नहीं मिलेगा, ठीक है, क्यों नहीं मिलेगा आपको बता ही दिया है मैंने आपको। दूसरी वाले में भी कोई रस्ट नहीं मिलेगा, बट जो तीसरी वाली होगी भैया वहां पर रेड ब्राउन रस्ट मिलेगा आपको देखने के लिए on the surface of iron nail. क्यों? क्योंकि यहाँ पर एयर और वाटर दोनों ही प्रेजेंस थे। तो अगर दोनों ही प्रेजेंट थे बेटा यहाँ पर, तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे कि भाई आपको दोनों ही चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है for the rusting of iron, ठीक है। सो दिस मीन्स दैट हम यहाँ पे क्या बोलेंगे कि rusting of iron objects can be prevented. आप कब बचा सकते हैं बेटा? आप तभी बचा सकते हैं रस्टिंग ऑफ आयरन को जब आप डैम्प एयर से is not allowed to come in contact with iron object. मतलब कि डैम्प मतलब कि जिस एक ऐसी एयर जिसमें नमी हो, जिसमें मतलब कि देर इज अ, आप अगर रस्टिंग ऑफ आयरन बचाना चाहते हैं तो आप उसको आयरन के ऑब्जेक्ट को डैम्प एयर में ना रखें बिल्कुल भी, जहाँ पे मॉइस्चर और एयर एक साथ प्रेजेंट हो, मतलब वाटर और एयर एक साथ प्रेजेंट नहीं होना चाहिए। क्योंकि अगर वो एक साथ प्रेजेंट हो गया तो भैया फिर तो रस्टिंग होगी, फिर तो रोक के दिखा लो, फिर नहीं रोक सकते हैं। तो अब आप सोचोगे मैम चलो ठीक है हमें पता चल गया रस्टिंग कैसे हो रही है, हमें समझ में आ गया, अब ये तो बता दीजिए इसको खत्म कैसे करना है, कुछ तो प्रिवेंशन बताइए आप हमें। डोंट वरी, मैं बता रही हूँ ना आपको, मैं बताऊंगी यहाँ पे क्या है प्रिवेंशन। तो स्टूडेंट यहाँ पे कुछ प्रिवेंशन मैं आपको बताऊंगी, आपको वो प्रिवेंशन यूज करने हैं और आप क्या बचा सकते हैं, अपने आयरन के आर्टिकल्स को ईजिली रस्ट होने से बचा सकते हैं। तो देखो पहला प्रिवेंशन मतलब हम देखेंगे यहाँ पे the wasting of iron object due to rusting causes a big loss to the country economy, so it must be prevented. भैया बहुत तगड़ा लॉस आता है पैसे में, ठीक है। So most of the method involve coating the iron object with something to keep out air and water, ठीक है। तो हम क्या करते हैं बेटा, हम लोग यहाँ पे वही चीज़ करते हैं, आयरन के ऊपर ना कुछ, अ, लगा देते हैं। अब आप बोलेंगे क्या लगा देते हैं, अरे किस चीज़ की कोटिंग कर देते हैं। अब वो कोटिंग किसकी होती है मैम, सब्र करो, बता रही हूँ ना सबको, जैसे ऑयलिंग, ग्रीसिंग, ये सब कर लो, ठीक है। तो हम देखेंगे rusting of iron can be prevented by painting. क्या आप पेंटिंग कर लो। अब पेंटिंग वो नहीं है कि एक्रेलिक ब्रशेज लेकर आ गए, अरे वाह आओ जरा आयरन की नेल आपको पेंट कर दें, ठीक है। तो painting is in the sense the most common method of preventing the rusting of iron is to coat its surface with a paint. Paint से आप उसके सर्फ, वाटर कलर नहीं यूज करना, पेंट यूज करना, पेंट, ठीक है। तो जैसे आप, आपने देखा भी होगा बेटा कि आयरन के ऊपर जब भी घर में हमारे जो, अ, आयरन के ऑब्जेक्ट यूज होते हैं, जैसे, अ, आप देखते हैं कि जो, अ, डोर्स होते हैं लगे हुए, विंडोज़ होती हैं, वो आयरन की बनी हुई होती हैं, तो आप देखते हैं वहाँ पे पेंट होता है, जब वो लग जाती हैं तो उनके ऊपर पेंट होता है। वो पेंट क्यों होता है बेटा, जिससे रस्टिंग ना हो पाए उन पर, क्या ना हो पाए, rusting. So when a coat of paint is applied to the surface of an iron, then air and moisture will never in, uh, come in a contact with the iron, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे, वो आएंगे ही नहीं, मतलब कि वो आ ही नहीं सकते हैं, uh, कॉन्टैक्ट में आयरन ऑब्जेक्ट के। सो हम देखेंगे कोई रस्टिंग ही नहीं होगी।
The iron article such as window grills, railings, steel furniture, iron pipes, iron bridges, railway coaches, ships and bodies of cars, buses and trucks are all painted to protect them from rusting. तो इन सबको हम पेंट करते हैं बेटा, और पेंट करने के बाद ये खूबसूरत भी लगने लगती हैं। हम्म, तो मतलब इनके आपने देखा होगा कार्स किससे बनी हुई है, लोहे से तो बनी हुई है, कोई प्लास्टिक की थोड़ी है वो। हाँ, पर उनके ऊपर कितना तगड़ा पेंट होता है, कोई गाड़ी को रस्ट लगते हुए देखा है? पर हाँ, एक जगह से रस्ट लग सकता है। पूरी कार में एक, अ, टेप लेके होल लगाना और उसमें वहाँ से पेंट हटा देना, देख लेना वहाँ पर रस्ट लग जाएगा। या ऐसी कार देखूँगी जिनका रस्ट, अ, पेंट हटने के बाद उन पर रस्टिंग हो जाती है। क्यों? क्योंकि बेटा आपने पेंट हटा दिया, जब तक पेंट था वो रस्ट नहीं कर रही थी, है ना। तो मतलब कि the iron pipe is being painted to prevent rusting. तो देखो ये जो आयरन के पाइप्स हैं ये बंदे इनको पेंट कर रहे हैं जिससे रस्टिंग ना हो सके, ठीक है। तो रस्टिंग बचाने का एक सबसे अच्छा तरीका तो यही हो जाएगा कि भाई आप पेंटिंग कर लो और पेंटिंग करने के बाद थोड़ी सी अपनी कलाकारी दिखा दो और बचा लो प्रिवेंशन, मतलब कि बचा लो आयरन को, ठीक है। Next, rusting of iron can be prevented by applying greases और ऑयल। ऑयल और ग्रीस लगाओगे तब भी, क्योंकि अभी आपने देखा था कि अगर ऑयल है तो ऑयल की वजह से मॉइस्चर रिएक्ट नहीं कर पाएगा, ठीक है। सो व्हेन सम ग्रीस और oil is applied to the surface of an iron object then air and moisture can not come in a contact with the iron object, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे बेटा, तो इसलिए रस्टिंग नहीं हो पाएगी, क्योंकि ऑयल जो होगा, ऑयल क्या करेगा, ऑयल प्रिवेंट कर देगा किसको, ऑयल किसको प्रिवेंट कर देगा बेटा, ऑयल प्रिवेंट कर देगा उस रस्टिंग को, मतलब कि ऑयल आयरन के साथ रिएक्शन होने नहीं देगा मॉइस्चर की। So for example the tool and machine parts made up of iron and steel are smeared with grease और ऑयल टू प्रिवेंट देयर रस्टिंग। आपने देखा होगा बेटा जो मशीन के पार्ट्स वगैरह होते हैं उनको ऑयलिंग क्यों करी जाती है, उनकी ग्रीसिंग क्यों करी जाती है, जिससे कि उन पर रस्टिंग ना हो, क्योंकि अगर उन पर रस्टिंग हो जाएगी बेटा तो वो सही से प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं कर पाएँगे, और अगर वो प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं कर पाएँगे तो there is a no benefit ना कि उस मशीन को आप यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो आप देख रहे हैं बेटा, देखो यहाँ पे, ओहो कितनी बढ़िया इमेजेस आप देख पा रहे हैं, ये तो हमारी डेली लाइफ से मिलती हुई है कि ये अंकल क्या कर रहे हैं, ये जो साइकिल में जो चेन लगी होती है उसमें ग्रीस और ऑयल डाल रहे हैं जिससे रस्टिंग ना हो पाए, ठीक है, जिससे रस्टिंग ना हो पाए। अब इसमें तो पेंट नहीं कर सकते ना, समझ गए, ओके। अब नेक्स्ट आते हैं rusting of iron can be prevented by galvanization. बहुत ही इंपॉर्टेंट है गैल्वनाइजेशन। अब आप सोच होंगे, जैसे मैंने आपको आइडिया दिया था केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन वाले, उसमें कि गैल्वनाइजेशन क्या होता है। जिंक की कोटिंग चढ़ा दो, जिंक की कोटिंग चढ़ा दो। अब आप बोलेंगे जिंक की कोटिंग चढ़ा के क्या हो जाएगा, अगर जिंक की कोटिंग चढ़ाओगे तो ऑक्सीजन आएगा तो जिंक के साथ रिएक्शन करेगा, तो मतलब जिंक ऑक्साइड बनेगा, तो मतलब कि आयरन तो बच जाएगा ना। हाँ बच जाएगा, नहीं बच जाएगा? यस मैम बच जाएगा, ठीक है। सो हम देखें, देखो आप ये देख रहे हो बाल्टी है, ये बाल्टी है जो है आयरन की बनी हुई है, बट हमने इन पे जिंक को कोट किया है, ठीक है, तो जिससे रस्टिंग ना हो सके। तो मतलब जिंक की अगर ऊपर से लेप लगा दोगे ना जिंक का, ये मत करके आ जाना, लेप लगा देना, ठीक है, ये मेरा मतलब याद कराने का तरीका है कि जिंक की कोटिंग करोगे स्टूडेंट्स तो वहाँ पे क्या देखोगे कि अब आयरन जो होगा वो रस्टिंग से प्रिवेंट हो जाएगा। So process of depositing a thin layer of a zinc metal on iron object is called galvanization. तो गैल्वनाइजेशन क्या होता है बेटा, कोट करना जिंक से आयरन मेटल को, this is called galvanization. So galvanization is done by dipping an iron object in molten zinc metal. तो हम ये देखते हैं बेटा गैल्वनाइजेशन कैसे होता है। गैल्वनाइजेशन होता है जिंक लो, जिंक उसको पिघला लो और उसमें आयरन का ऑब्जेक्ट डालते चले जाओ, ठीक है। A thin layer of zinc metal is then formed all over the iron object. फिर हम देखेंगे बेटा कि पूरे आयरन ऑब्जेक्ट पे जो जिंक होगा उसके थिन लेयर का फॉर्मेशन हो जाएगा। This thin layer of zinc metal on the surface of iron object protect them from rusting. तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे, हम लोग यहाँ पे ये देखेंगे बेटा कि जो आपका, अ, जिंक है, अब वो जिंक क्या करेगा, अब उस आयरन मेटल को रस्टिंग से बचा लेगा। क्या करेगा, उस आयरन मेटल को रस्टिंग से बचा लेगा। Because zinc metal does not corrode on exposure to damp air. क्योंकि हम यहाँ पे क्या देखेंगे बेटा, जो आपका जिंक मेटल होगा वो, uh, the zinc metal does not corrode on exposure to damp air, ठीक है। So the iron steel used for making buckets, drums, dustbin, sheds are galvanized to prevent their rusting. तो हम ये देखते हैं बेटा कि हम लोग आयरन की शीट्स को जो बकेट्स बनाने में, ड्रम्स बनाने में, डस्टबिन बनाने में, इन सब में यूज की जाती हैं बेटा, उनको हम लोग कैसे क्या करते हैं, हम उनका गैल्वनाइजेशन करते हैं, ठीक है। So the iron pipes used for water supply are also galvanized to prevent rusting. और हम देखते हैं कि जो आयरन के पाइप्स होते हैं ना बेटा, आयरन के जो पाइप्स होते हैं, उन आयरन के पाइप को भी हम लोग क्या करते हैं, गैल्वनाइज कर लेते हैं। अगर आपने मेरे साथ रिएक्टिविटी सीरीज पढ़ी थी तो उस रिएक्टिविटी सीरीज में अगर आपको एक चीज़ याद हो, वो चीज़ क्या थी, वो चीज़ ये थी स्टूडेंट्स के, आ, वो याद मैंने आपको कराया था ना, please stop calling me a cute zebra instead, ठीक है। So zinc is quite reactive metal, तो जिंक आपका रिएक्टिव मेटल होता है। The action of air on zinc metal form a very thin coating of zinc oxide all over it. मैंने ये बताया आपको कि जब आप जिंक की कोटिंग करोगे तो जब वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा बेटा तो वो बनाएगा यहाँ पे जिंक का ऑक्साइड, ठीक है। तो मतलब आयरन तो प्रोटेक्ट हो गया ना, जिंक ने रिएक्शन कर लिया ऑक्सीजन के साथ, आयरन तो खुद प्रोटेक्ट हो गया ना, नहीं हुआ बताओ, क्योंकि आयरन के ऊपर तो आपने जिंक चढ़ा रखा था, तो जिंक ने क्या करा, जिंक ने ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके यहाँ से क्या बना लिया बेटा, जिंक का ऑक्साइड बना लिया, ठीक है। समझ में आ गया वाला पॉइंट आप लोगों को। The, this zinc oxide coating is hard and impervious to air. तो हम यहाँ पे क्या देखते हैं कि बेटा जो जिंक का ऑक्साइड होता है वो कैसा होता है, हार्ड होता है और इम्परवियस होता है एयर के, अब एयर अंदर ना पाए, ठीक। तो स्टूडेंट इम्परवियस टू एयर मतलब कि अब जब जिंक ऑक्साइड बन गया है तो और एयर रिएक्शन नहीं कर सकती उससे, ठीक है। बट आयरन के साथ ऐसे नहीं होता, आयरन के साथ क्या होता है, रस्ट बनता रहता है, निकलता रहता है, बनता रहता है, निकलता रहता है, जिसकी वजह से आयरन और कोरोड होता रहता है, है ना। So, uh, and hence prevent the further corrosion of zinc metal. So when a layer of zinc metal is deposited on an iron object, तो हम ये देखते हैं जब हम जिंक की लेयर को आयरन के ऑब्जेक्ट पर डिपॉजिट करते हैं बेटा, so zinc oxide coating formed on its surface, तो उसके सरफेस पर जिंक ऑक्साइड बन जाता है बेटा, और जिसकी वजह से हम देखते हैं कि जिंक की लेयर बनने की वजह से आयरन जो है नीचे वो प्रोटेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो मतलब कि आयरन तो बच गया बेचारा, तो आयरन बड़ा ही अबला है क्योंकि उसको नहीं, वो, वो नहीं बचा पा रहा अपना आपको, बट जिंक कहता है आओ जरा हम बताते हैं आपको। हाँ चलो, आ, ये इसका रिएक्शन का स्क्रीनशॉट ले लेना और रिएक्शन बैलेंस कर लेना। Okay, next, the galvanized iron object remain protected against rusting if a break occur in the zinc layer. So this is because zinc is more easily oxidized than air. So when a zinc layer on the surface of galvanized air object is broken, then the zinc continue to corrode, but iron object does not corrode or rust. हम ये देखते हैं बेटा अगर जिंक ब्रेक भी हो जाए कहीं से तो वापस से वो रिएक्शन करके ऑक्साइड बना लेता है, जिसकी वजह से आपका आयरन का ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ से बचा रहता है, ठीक है। अब आप सोचोगे मैम इतना कुछ करने के बाद भी फिर भी हमें इतना भारी नुकसान होता है, क्या कर सकते हैं, मेंटेनेंस ज़्यादा, मेंटेनेंस करनी पड़ेगी, टीम ज़्यादा चाहिए, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, है ना। Rusting of iron can be prevented by tin plating and chromium plating. हम ये देखते हैं बेटा आयरन को आप एक और तरीके से बचा सकते हैं। एक तो गैल्वेनाइजेशन देखा आपने, आपने कितने देखे, आपने ऑयलिंग, ग्रीसिंग, पेंटिंग, गैल्वेनाइजेशन, ये तीन देख लिए। अब आते हैं आ, किसकी प्लेटिंग करनी है, टिन प्लेटिंग और क्रोमियम प्लेटिंग। जब आप इनकी प्लेटिंग भी कर देते हैं आयरन के ऊपर तो स्टूडेंट आप देखते हैं कि आपका आयरन कोरोड होने से बच जाता है। जैसे कि tin and chromium metals are resistant to corrosion. ये दोनों ही मेटल्स जो होते हैं ना, टिन और क्रोमियम, ये दोनों ही रेजिस्टेंट होते हैं to the corrosion. So when a thin layer of tin metal, तो हम ये देखते हैं जब हम पतली सी लेयर टिन मेटल की और या फिर क्रोमियम मेटल की आयरन के ऊपर डिपॉजिट करते हैं and steel objects by electroplating, then the iron and steel object are protected from rust. तो आपको सिंपल सी एक बात याद रखनी है कि आयरन और वो क्या बोल रही थी, टिन प्लेटिंग और क्रोमियम प्लेटिंग जो होंगी, इन मेटल्स के आपको थिन लेयर चढ़ा देनी है आयरन के ऊपर, और क्योंकि ये मेटल क्या होते हैं, ये कोरोड नहीं होते हैं, तो मतलब कि ये आयरन को रस्ट से बचा लेंगे, ठीक है। So for example tiffin boxes, किसकी बात करते हैं बेटा, टिफिन बॉक्सेस की बात करते हैं। आपने देखा ना वो डब्बा, हम्म so made of steels are nickel plated from inside. हम ये देखते हैं ये अंदर से निकल से प्लेट रहते हैं and outside and outside to protect them from rusting, ठीक है। So tin is used for plating tiffin boxes because it is a non poisonous and hence does not contaminate the food kept in it. तो हम ये देखते हैं बेटा टिन हम क्यों यूज कर रहे हैं, क्योंकि टिन जो है आपका क्या, टिन जो है आपका वो कैसा है, आ, वो आपका नॉन पॉइजनस है, मतलब ऐसा नहीं है कि अगर आप उसको प्लेट करेंगे तो उससे किसी की जान पर बात आ जाएगी या फिर वो खाने के साथ रिएक्ट करके कुछ जहरीली चीज़ बना देगा, ऐसा वो नहीं करता है, ठीक है। Chromium plating is done on taps. Taps के ऊपर जो टंकी होती है उनके ऊपर क्रोमियम की प्लेटिंग करी जाती है बेटा। बाइसिकल के हैंडल पर क्रोमियम की प्लेटिंग करी जाती है, कार के बम्पर्स पर जो आयरन और स्टील के बने हुए होते हैं, ठीक है, जिनसे रस्टिंग ना हो जाए और एक शाइनी अपीयरेंस इनके ऊपर प्रेजेंट रहे। एज यू कैन सी, देखो ये आपको नजर आ रही है, ये ये आयरन की बनी हुई है, ये आयरन की बनी हुई है, बट इसको जंग क्यों नहीं लग रहा, क्योंकि इसके ऊपर क्रोमियम की प्लेटिंग कर रखी है। तो क्रोमियम खुद क्या है, corrosion रेजिस्टेंट है। तो जब वो corrosion रेजिस्टेंट है बेटा, तब हम यहाँ पे क्या चीज़ ऑब्जर्व करेंगे, तब हम यहाँ पे यही चीज़ ऑब्जर्व करेंगे कि इस पर रस्टिंग नहीं होगी। क्या इस पर आपकी रस्टिंग नहीं होगी। तो मतलब हमने देख लिया कि टिन प्लेटिंग और क्रोमियम प्लेटिंग करने के बाद आपकी आयरन रस्ट, मतलब आयरन की रस्टिंग नहीं होती। Rusting of iron can be prevented by alloying into make stainless steel. आप क्या करो, आयरन के साथ कुछ और मेटल भी डाल दो, ठीक है, तो आप देखेंगे रस्टिंग प्रिवेंट हो जाएगी। अब आप बोलेंगे मैम कैसा, स्टील के बारे में सुना है, स्टेनलेस स्टील, स्टील अलॉय है। अलॉय क्या होता है बेटा, जब आप दो मेटल्स को आपस में मिक्स करते हैं और वहां से जो एक न्यू चीज़ बनेगी वो होती है आपकी क्या बेटा, alloy. So when iron is alloyed with chromium and nickel, हम ये देखते हैं जब आयरन जो होता है, जब उसके साथ हम क्रोमियम और निकल को मिलाते हैं, किसको, क्रोमियम और निकल को मिलाते हैं, तो एक स्टेनलेस स्टील बनता है। क्या बनता है बेटा, एक स्टेनलेस स्टील हमें ऑब्टेन होता है। तो stainless steel does not rust at all. जो आपका स्टेनलेस स्टील होता है बेटा वो बिल्कुल भी रस्ट नहीं होता है। क्या, बिल्कुल भी रस्ट नहीं होता है।
Cooking utensils, knifes, scissors, surgical instruments are made up of stainless steel and do not rust at all. और ये रस्ट नहीं होंगे क्योंकि ये दोनों ही बेटा क्या है, ये रेजिस्टेंट हैं टू द रस्टिंग, ठीक है। But stainless steel is too expensive, भैया बहुत एक्सपेंसिव आता है ये, ठीक है, to be used in a large amount. तो हम ज़्यादा अमाउंट में इसको यूज़ नहीं कर सकते, तो हम कहीं कहीं पे यूज़ करते हैं। ऐसा थोड़ी मैम ब्रिजेस को भी स्टेनलेस स्टील का बना दो। तो the stainless steel formation method of rust prevention, the iron is not coated with anything. इसमें आयरन कोट नहीं होता है, बस आयरन के साथ मिला दो इनको उठा के, ठीक है, ओके, यस मैम। अब आते हैं बेटा, आपने देख लिया आयरन के सारे क्या रस्टिंग प्रिवेंशन सब देख लिया, तो क्या क्या देख लिया, चलो अभी बाद में रिवाइज करा दूँगी मैं, कोई दिक्कत नहीं है, एट द एंड सब कुछ रिवाइज करा दिया जाएगा। अब आते हैं corrosion of aluminium. एल्यूमिनियम भी कॉरोड होगा, क्यों मेटल नहीं है क्या, क्यों नहीं हो सकता कॉरोड, बिल्कुल हो सकता है, बट देखते हैं ज्यादा कॉरोड होता है आयरन से या कम कॉरोड होता है या होता ही नहीं है, लेट्स सी। चलिए, तो when a shining aluminium vessel is exposed to moist air, the oxygen of air reacts with aluminium to form a thin dull layer of aluminium oxide all over the vessel. आपने एक चीज़ ऑब्जर्व करी है, अगर आपने कभी एल्यूमिनियम को देखा होगा तो जब आप एल्यूमिनियम खरीद के लाते हो तो बड़ा ही चमकीला सा होता है, कुछ टाइम बाद जब यूज़ करते रहते हो ना तो डल हो जाता है। क्यों, ऐसा क्या कर दिया आयरन ने, वो एल्यूमिनियम ने, क्यों वो दुख में है कि आप उसको खरीद कर लेकर आए, आप उसे यूज़ कर रहे हैं? नहीं, आई डोंट थिंक सो कि वो दुख में है। तो ऐसा क्या किया आपने उसके साथ जो वो इतना ही मतलब इतना खुश था, पे, आ, उसकी चमकीला था वो, और वो डल हो गया। बेटा आपने कुछ नहीं करा, ये काम करा ऑक्सीजन ने, मतलब कि तो हम यहाँ पे क्या देखते हैं बेटा कि जो एल्यूमिनियम का जो शाइनिंग सरफेस है, तो जो ऑक्सीजन है ना एयर में, वो उस एल्यूमिनियम के साथ रिएक्ट करके एल्यूमिनियम का ऑक्साइड बना लेती है, ठीक है, जिसकी वजह से वो जो शाइनी अपीयरेंस थी, वो जो लश्चर थी उस मेटल की, वो डल हो गई, मतलब वो टार्निश हो गई, वो चली गई, फीका पड़ गया वो मेटल, ठीक है। So due to the formation of a dull layer of aluminium oxide on exposure to moist air, the vessel lose its shine very soon after use. तो हम ये देखते हैं एल्यूमिनियम का बर्तन कुछ टाइम पे यूज करने के बाद क्यों आपको डल नजर आता है, इसलिए ही नजर आता है क्योंकि एल्यूमिनियम में क्या होगा, एल्यूमिनियम रिएक्ट करेगा किसके साथ बेटा, एल्यूमिनियम आपका रिएक्ट करेगा ऑक्साइड, मतलब ऑक्सीजन के साथ, और वहाँ से क्या फॉर्मेशन करेगा, एल्यूमिनियम का ऑक्साइड। क्या बनाएगा बेटा, एल्यूमिनियम का ऑक्साइड वो बनाएगा। So aluminium metal is more reactive than iron. आपको पता है बेटा एल्यूमिनियम मेटल आपका आयरन से ज्यादा रिएक्टिव होता है। Please stop calling me a, a zebra instead, तो जीब्रा जिंक इंस्टीड आयरन, ऊपर है ना एल्यूमिनियम तो, है ना, तो हम देखते हैं ज्यादा रिएक्टिव होता है। So fresh aluminium metal begins to corrode quickly, तो एकदम से जो ताजा ताजा एल्यूमिनियम मेटल होता है वो कोरोड हो जाता है। बट अभी रुको, इतना भी खुश मत हो, अरे मैम ये तो आयरन से भी ज्यादा मतलब गैर गुजरा निकला है। हम्म, रुको जरा, एल्यूमिनियम अलग ही केस है। So comes in contact with moist air, जब मॉइस्ट एयर के कॉन्टैक्ट में आएगा तो ये एल्यूमिनियम का ऑक्साइड बना लेगा। The action of moist air on aluminium metal forms a thin layer of aluminium oxide all over the aluminium metal. This aluminium oxide layer is very tough and prevent the metal underneath from further corrosion. तो अब आप बोलेंगे मैम ये क्या हो गया, तो जज्बात पलट दिए एकदम से। हाँ वो तो ना, वक्त बदल गया, जज्बात बदल गए, ये क्या, ये, ये कब हुआ? ये ऐसा हुआ स्टूडेंट कि जो एल्यूमिनियम था, जो आपका एल्यूमिनियम था, जब उसने मॉइस्ट एयर के साथ रिएक्शन करी तो हमने यहाँ से देखा इसने बनाया एल्यूमिनियम का ऑक्साइड।
एल्यूमिनियम का ऑक्साइड। बट ये जो एल्यूमिनियम का ऑक्साइड होता है ना, ये काफी क्या होता है बेटा, ये आपका काफी टफ होता है, ठीक है। क्या होता है बेटा, ये आपका, ये आपका काफी टफ होता है एंड प्रिवेंट करता है, tough and prevent further rusting, further rusting, ठीक है। ये क्या करता है बेटा, ये टफ होता है और ये आगे की रस्टिंग को प्रिवेंट करता है। क्या करता है, ये आगे की रस्टिंग को प्रिवेंट करता है। तो इसका मतलब एक बार अगर एल्यूमिनियम के ऊपर ऑक्साइड की लेयर चढ़ गई तो क्या मैम आप ये कहना चाह रही हैं कि वो आगे रस्ट, रस्टिंग नहीं होगी, मतलब उसका आगे corrosion नहीं होगा? बिल्कुल ये करना चाहती हूँ। तो एक बात बताओ, आयरन ज्यादा काबिल है या ये ज्यादा काबिल है? अरे इनको तो नमस्कार कर दो क्योंकि ये ज्यादा काबिल है। हाँ ये ज्यादा काबिल हैं क्योंकि ये क्या कर रहे हैं, एक बार लेयर बन गई, कोई दिक्कत नहीं है, बनने दो, रिएक्शन हो गई एक बार होने दो, बट अंदर का आयरन, अ, एल्यूमिनियम जो है वो नहीं खत्म होगा। So a thin aluminium oxide layer formed on the surface of aluminium object protect them from further corrosion. But iron में क्या है, आयरन में बन रहा है, ऑक्स-, मतलब मॉइस्चर के साथ रिएक्शन हो रही है, आयरन का ऑक्साइड बन रहा है, निकल रहा है, सॉफ्ट होता है ना उसका रस्ट, फिर बन, फिर रिएक्शन हो रही है फर्दर, फिर निकल रहा है। तो मतलब ये तो बड़ी दिक्कत की बात हो रही है, हो रही है नहीं हो रही है? हाँ यस मैम हो रही है। स्क्रीनशॉट लेना जरा इधर साइड का, ठीक है ले लिया, okay. So this means that sometimes corrosion is useful. तो मतलब इससे एक बात पता चलती है कि हम जितना corrosion को इतना विलन समझ रहे थे इतना भी ये विलन नहीं होता, कभी-कभी ये यूजफुल भी होता है। जैसे कि यहाँ पे corrosion हुआ तो एल्यूमिनियम मेटल बच गया, तो, uh, because a newly cut piece of aluminium metal corrode quickly, एक नया बिल्कुल एल्यूमिनियम का पीस एकदम से कोरोड होगा, बट, uh, फॉर्म उसके ऊपर एक एल्यूमिनियम ऑक्साइड की एक स्ट्रॉन्ग लेयर बनेगी जिसकी वजह से फर्दर corrosion नहीं हो पाएगा उसका, ठीक है। Which then protect the aluminum piece from further corrosion. A common metal which is highly resistant to corrosion is aluminum, and this is very very important. This is very very important बेटा कि कौन सा मेटल है ऐसा जो corrosion से प्रिवेंट करता है, मतलब कि अपनी तगड़ी प्रिवेंशन करता है, तो बेटा वो है आपका एल्यूमिनियम, ठीक है, जो हाईली रेजिस्टेंट है। क्या बेटा ये आपका, ये आपका हाईली रेजिस्टेंट है। समझ में आ गया? आया नहीं आया? अगर समझ में आया तो इसी बात पे रेड हार्ट और ये सेशन को लाइक करो, ठीक है। So we have just said that the formation of a thin aluminium oxide layer on the surface of aluminium object on exposure to moist air protect the aluminium object for further corrosion. तो इसका मतलब भैया वो जो इसके ऊपर एल्यूमिनियम का ऑक्साइड बन रहा है ना, वो इसके लिए बहुत ही फायदेमंद है। क्यों? क्योंकि वो इसको फर्दर कोरोड होने से बचा रहा है। So if aluminium oxide layer on the surface of aluminium object could somehow be made a thicker, then the aluminium object would be protected from corrosion even more effectively. और अगर ये ऑक्साइड लेयर बहुत ज्यादा मोटी होगी तो हम देखेंगे फिर तो आपका जो एल्यूमिनियम का जो मेटल है वो बिल्कुल भी कोरोड नहीं होगा। तो this can be done by anodising. हम क्या करते हैं बेटा, इसको हम डन करते हैं एनोडाइजिंग से। एनोडाइजिंग से क्या करेंगे हम लोग, एल्यूमिनियम की जो ऑक्साइड है एल्यूमिनियम के सरफेस पर ज्यादा मोटी चढ़वाएँगे, ठीक है, ज्यादा मोटी हम इसके ऊपर चढ़वाएँगे। तो the layer of aluminium oxide on the surface of aluminium object can be made thicker by electrolysis. Electrolysis करो, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइसिस क्या, जिससे कि उसको ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रोलाइसिस के थ्रू आप ज़्यादा से ज़्यादा एल्यूमिनियम का ऑक्साइड एल्यूमिनियम के ऊपर चढ़वा रहे हैं। इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं एनोडाइजिंग। क्या बोलते हैं? एनोडाइजिंग। तो anodizing is the process when the more thicker layer of aluminium oxide is deposited on the surface of aluminium by electrolysis. समझ में आ गया? Okay. So in this process the aluminium object is made at anode in an electrolytic tank in which dilute sulphuric acid is electrolyse. तो इसमें हम लोग क्या करते हैं बेटा, इस प्रोसेस में हम लोग ये करते हैं कि एल्यूमिनियम को ऑब्जेक्ट को क्या इज मेड एन एनोड, मतलब एक पॉजिटिव इलेक्ट्रोड बना देते हैं इन एन इलेक्ट्रोलाइटिक टैंक जिसमें हम डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड को डालते हैं, ठीक है। So during this electrolysis of dilute sulphuric acid oxygen gas is liberated. तो बेटा जब डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड का क्या होगा, इलेक्ट्रोलिसिस होगा। इलेक्ट्रोलिसिस होता है मतलब आप इलेक्ट्रिक करंट देके तोड़ेंगे अब उसको, तो आप देखेंगे वहां पे ना आपकी क्या होगी, जो ऑक्सीजन गैस है ना वो एनोड पर लिबरेट होगी, मतलब एनोड पर जाकर इकट्ठी होती रहेगी and reacts with the aluminium object to form a thicker layer of aluminium oxide on its surface. और आपको पता है एनोड क्या है, क्या है, देख रहे हैं ना, in this process the aluminium object is made at anode. Anode पे आपने एल्यूमिनियम भी चढ़ा रखा है, ठीक है। तो मतलब अब जब आपकी ये उस पर चढ़ती चली जाएगी, ठीक है, तो आप देखेंगे ऑक्सीजन और एल्यूमिनियम आपस में रिएक्शन करते चले जाएंगे, और जब ये आपस में रिएक्शन करते चले जाएंगे बेटा, तो मतलब वहां से क्या बनता चला जाएगा, एल्यूमिनियम का ऑक्साइड। जितना ज़्यादा आप, अ, क्या कराओगे, सल्फ्यूरिक एसिड को इलेक्ट्रोलाइज कराओगे, उतना ही ज़्यादा ऑक्सीजन का डिपोजिशन किस पर होता चला जाएगा बेटा, इलेक्ट्रोड पर होता हुआ चला जाएगा। So this thicker and more uniform aluminium oxide layer protect the aluminium object from corrosion very effectively. तो जो थिकर लेयर बनी है ना यहाँ पे, ये एल्यूमिनियम को और अच्छे से प्रोटेक्ट कर पाएगी from the further corrosion. So anodizing is a process of forming a thick layer of aluminium oxide on an aluminium object by making it anode during the electrolysis of dilute sulphuric acid. ठीक है, तो हम क्या करते हैं बेटा, एनोडाइजिंग ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें हम लोग क्या करते हैं, एल्यूमिनियम के ऊपर एक थिक लेयर एल्यूमिनियम ऑक्साइड की चढ़वा देते हैं, ठीक है। इसको एनोड बनाएंगे और जब एनोड ये बनेगी और जब आपका जो सल्फ्यूरिक एसिड है जब उसका इलेक्ट्रोलिसिस होगा तो सल्फ्यूरिक एसिड के इलेक्ट्रोलिसिस के टाइम पर हम क्या देखेंगे बेटा, हम ये देखेंगे कि उसमें जो ऑक्सीजन गैस लिबरेट होगी वो ऑक्सीजन एनोड पर जाएगी, और जब एनोड क्या है, एल्यूमिनियम का, एल्यूमिनियम से बनी हुई है, तो इसका मतलब अब एनोड और जो, अ, ऑक्सीजन है वो आपस में रिएक्ट कर जाएंगे और वहां से उसके ऊपर, उस एल्यूमिनियम के ऊपर क्या बन जाएगी, एक टफ ऑक्साइड की लेयर बन जाएगी, थिक, थिक काफ़ी, जिससे फर्दर उसका corrosion नहीं होगा। So the aluminium object like pressure cooker, जैसे हम देखते हैं बेटा, जो आपने देखा होगा प्रेशर कुकर्स, कुकिंग यूटेंसिल्स, जितने भी सॉस पैन्स, विंडो फ्रेम्स, ये सारे के सारे जो होते हैं बेटा, ये एनोड, इन पे एनोडाइज किया जाता है। इनको क्या किया जाता है, एनोडाइज किया जाता है, जिससे भैया इन पे corrosion ना हो जाए। The aluminium oxide layer can also be dyed to give the object attractive colours. और हम देखते हैं बेटा इस ऑक्साइड लेयर को हम डाई कर देते हैं जिससे एक मतलब एक अच्छा सा कलर वगैरह मिल जाए। जैसे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे, ये हमने, uh, there is a बाल्टी and there is a tong like something, है ना। तो मतलब कि हमने इन पे कलर भी कर दिया, इससे थोड़े से अट्रैक्टिव भी लगे, क्या, जिससे थोड़े से आपके अट्रैक्टिव भी लगे। समझ में आ गया। अब आते हैं बेटा corrosion of copper. अब corrosion of copper का मतलब क्या है, मतलब क्या कॉपर भी कोरोड हो रहा है? आइए देख लेते हैं कॉपर भी कोरोड होता है, होता है। ग्रीन कलर की एक लेयर चढ़ी हुई देखिए किसी ने उसके ऊपर, वो corrosion नहीं तो और क्या उसका। तो हम ये देखते हैं the copper object lose their shine after some time. हम ये देखते हैं बेटा जो कॉपर के ऑब्जेक्ट होते हैं वो भी कुछ टाइम बाद अपनी शाइन को लूज कर देते हैं due to formation of a copper oxide layer. क्यों? क्योंकि उसके ऊपर किस चीज़ का फॉर्मेशन होने लगता है बेटा, कॉपर ऑक्साइड की लेयर का फॉर्मेशन होने लगता है। सो when a copper object remain in damp air for a considerable time, हम ये देखते हैं जब आप कॉपर को किस में रखते हैं बेटा, डैम्प एयर में रखते हैं कुछ कंसिडरेबल टाइम के लिए, देन कॉपर रिएक्ट स्लोली, तो कॉपर धीरे धीरे रिएक्ट करता चला जाता है CO2 से एंड वाटर से ऑफ एयर। वाटर जो प्रेजेंट है एयर में और CO2 जो प्रेजेंट है उससे धीरे धीरे रिएक्ट करता जाता है, जिससे green coat coating of basic copper carbonate की बन जाती है। क्या? Green coat of basic, uh, carbonate, ठीक है, copper carbonate on the surface of the object. तो हम यहाँ पे क्या देखते हैं, जो कॉपर है उसका corrosion कैसे हो रहा है, यहाँ पे बन रहा है आपका कॉपर का कार्बोनेट। मैंने अभी क्या बोला आपसे कि आपको ग्रीन कलर का दिखता है कॉपर का बर्तन, वो ग्रीन कलर का बर्तन कैसे दिख रहा है आपको, क्योंकि जो कॉपर था उस कॉपर ने एयर में प्रेजेंट वाटर से और CO2 से रिएक्शन करी और यहाँ पे किस चीज़ का फॉर्मेशन किया बेटा, कॉपर कार्बोनेट का फॉर्मेशन किया। और ये जो कॉपर कार्बोनेट है आपका, ये कैसा है, ये ग्रीन कलर का है, तो आपको एक ग्रीन कलर की लेयर मिलेगी। The formation of this green coating on the surface of copper object corrodes it. और ये जो ग्रीन लेयर बनी है ना बेटा, यही ग्रीन लेयर क्या करेगी, उसको कोरोड कर देगी। क्या कर देगी, उस कॉपर को कोरोड कर देगी। समझ में आया? स्क्रीनशॉट लो पहले इतने का, लो जरा जल्दी से स्क्रीनशॉट इसका, ठीक है। So please note that the green coating of basic copper carbonate is a mixture of copper carbonate and copper hydroxide. हम ये देखते हैं बेटा, ये जो आपका कॉपर कार्बोनेट, मतलब ये जो ग्रीन लेयर है ना, ये आपकी कॉपर कार्बोनेट और कॉपर हाइड्रोक्साइड का मिक्सचर होता है। मतलब कि आपका C U C O three dot C U O H का होल ट्वाइस। क्या? This is the green coat, this is green coat. समझ में आ गया? समझ में आया? सो कॉपर मेटल एक low is low in the reactivity series. आपको पता है बेटा कॉपर मेटल तो हाइड्रोजन से भी नीचे आता है ना। How copper saves the gold, so how copper, uh, save the gold, तो हाउ के नीचे आता है ना वो कॉपर, है ना, आता नहीं आता है। So therefore the corrosion of copper metal is very very slow. तो मतलब कि कॉपर मेटल का जो corrosion होगा वो काफी धीरे होगा, क्योंकि ये इतना रिएक्टिव नहीं है। क्या ये इतना रिएक्टिव नहीं है? The corroded copper vessel can be cleaned with dilute acid solutions. तो आप बेटा इस लेयर को इजिली हटा सकते हैं किससे, डाइल्यूट एसिड सोल्यूशन से। The dilute acid solution dissolve green layer. वो क्या करेंगे, वो इस ग्रीन लेयर को डिसॉल्व कर देंगे बेटा आपकी present on the corroded copper vessel and make them look shiny red brown again. और वापस से आपको एक ऐसा नजर आने लगेगा बेटा, शाइनी नजर आने लगेगा, जैसे क्लासी था ना पहले, बहुत ही क्लासी था, ऐसे ही आपका वापस से क्लासी आपको नजर आने लगेगा। समझ गए? स्क्रीनशॉट लेना इसका, ले लिया, ओके डन, ठीक है। सो, अब आते हैं बेटा corrosion of silver. तो आपने देख लिया corrosion of copper, अब हम लोग देखेंगे किसको, corrosion of silver को। तो corrosion of silver बेसिकली क्या है, तो स्टूडेंट सिल्वर का corrosion होना। तो आप बोलेंगे हम सिल्वर का भी corrosion होता है, ब्लैक कलर की, अ, कोटिंग नजर आ जाती है आपको उसके ऊपर, आती है नहीं आती है? देखो ये रिंग देखो मेरी सिल्वर की है ये, ठीक है। तो आप अभी तो मतलब आपको नहीं होगा ये विजिबल, बट आप देखेंगे ना यहाँ पे जो इस पे डिजाइन बना हुआ है ना, ये समथिंग ये ब्लैक में टर्न होना शुरू हो चुका है, ठीक है। मतलब कि ये सिल्वर मेटल कोरोड होना शुरू हो चुका है। और ये अंदर से आप देखेंगे ना बेटा, अंदर से आप देखेंगे इस रिंग को तो आप देखेंगे ये बिल्कुल भी कोरोड नहीं हो रहा होगा, ठीक है। कहीं कहीं से जहाँ जहाँ से ब्लैक आ रहा है वहाँ वहाँ से ये कोरोड होता है हमें नजर आता है, ठीक है। तो मतलब कि आपका सिल्वर कोरोड होता है, ठीक है। तो क्या होता है, मतलब कि किस चीज़ की लेयर बनती है, जैसे आपने बताया कॉपर पे तो कार्बोनेट की लेयर बनती है, है ना, इस पे किसकी बनेगी। तो स्टूडेंट हम यहाँ पे क्या देखते हैं, when a shiny metal, when a shiny metal object loses its shine and become dull, we say that it has been tarnished. क्या हो रहा है बेटा, ये टार्निश हो रहा है, मतलब कि उसकी चमक हल्की हो रही है। So when a silver object are kept in air, हम ये देखते हैं बेटा जब आप सिल्वर ऑब्जेक्ट्स को कहाँ रखोगे, एयर में रखते हो, so they get tarnished and gradually turn black. बताया था ना मैंने, ब्लैक कलर में टर्न हो जाते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि स्टूडेंट यहाँ पर बनती है सल्फाइड की लेयर, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या देखते हैं, ये इजीली टार्निश होते हैं और ब्लैक में टर्न हो जाते हैं। सो ये कैसे होता है, silver is highly unreactive metal. आपको पता है ना how copper saves gold, saves में सिल्वर आता है फिर गोल्ड आता है उसके नीचे, तो मतलब ये तो बहुत ही लो रिएक्टिव मेटल्स हैं। So it does not react with oxygen of air, तो ये ऑक्सीजन के साथ तो रिएक्शन देगा नहीं, ठीक है। But air usually contain little of sulphur, but air में सल्फर होती है ना, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन सल्फाइड गैस के साथ रिएक्शन कर जाता है, ठीक है। क्या ये रिएक्शन कर जाता है बेटा आपका। So the silver object combine slowly with hydrogen sulphide gas present in air to form a black coating of silver sulphide Ag2S। तो यहाँ से क्या होता है बेटा, सिल्वर आपके हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ रिएक्शन करके क्या बनाता है, Ag2S बनाता है, एंड दिस इज ब्लैक। ये क्या है, सिल्वर सल्फाइड है which is black. The shining silver object become tarnish due to the formation of a silver sulphide coating on their surface. और हम ये देखते हैं वो जो एक शाइनी अपीयरेंस थी उस मेटल की, वो क्या होने लगती है बेटा, वो डल होने लगती है। और उसके डल होने की वजह से क्या होगा मामला, जल्दी बताओ क्या होगा। अब क्या ही होगा मैम, कुछ नहीं हो सकता, अब तो वो हो गया वो डल, हाँ होगा कुछ नहीं होगा। तो सिल्वर ऑर्नामेंट जैसे कि silver articles gradually turn black due to formation of a thin silver sulphide layer on their surface by the action of hydrogen sulphide gas present in air. तो एयर के अंदर जो हाइड्रोजन सल्फाइड गैस थी बेटा, वो रिएक्शन कर जाती है सिल्वर के मेटल्स के साथ, और जब वो रिएक्शन कर जाती है बेटा, तब हम लोग ये चीज़ देखते हैं आपकी कि उसके ऊपर एक ब्लैक कलर की कोट आनी शुरू हो जाती है। As you can, uh, see in the diagram, देखो आप ये कैसे ब्लैक से टर्न हो गए, ठीक है, देख रहे हो आप यहाँ पे ये ब्लैकिश से आपको नजर आ रहे हैं, ये इसलिए आपको नजर आ रहे हैं। तो silver is a bright shiny metal which is chemically quite unreactive. Silver जो होता है बेटा वो आपका ब्राइट शाइनी मेटल होता है जो केमिकली मतलब कि क्वाइट अनरिएक्टिव होता है। तो ये अपनी शाइन को लूज कर देता है एंड डल होने लगता है। तो silver metal is fairly resistant to corrosion, but फिर भी ये ऐसे नहीं है जैसे, अ, आयरन निकल रहा है, ऐसे नहीं निकलेगा ये, ये इसकी सिर्फ डलनेस ही आएगी इस पर, क्योंकि ये हाईली अनरिएक्टिव होता है। So silver metal is use to make silver coins, jewellery and silverware, ठीक है, such as utensils and decorative articles because of its bright shiny surface resistant to corrosion. तो हम यहाँ पे क्या देखते हैं बेटा, हम लोग यहाँ पे यही चीज़ देखते हैं कि सिल्वर आपको क्या क्या बनाने में यूज होता है, सिल्वर कॉइन्स, ये सारी चीज़ें बनाने में यूज होता है, सिल्वर वेयर है ना, पहले टाइम पे ये सिक्के चलते हैं, अभी भी चलते हैं यार, अभी भी लोग रिचुअल्स में देते हैं, ठीक है। अब आते हैं the case of gold and platinum. भैया ये तो बिल्कुल ही नीचे आ गए, How copper saves gold and उसके नीचे आता है प्लेटिनम, ठीक है। तो हम ये देखते हैं बेटा gold is yellow shiny metal. Gold जो होता है बेटा आपको येलो शाइनी मेटल होता है। Gold metal does not corrode when expose to atmosphere. Gold कभी भी कोरोड नहीं करता जब ये किससे एक्सपोज करेगा अपना, आ, मतलब कि जब आप इसमें जिसको इसको आप जब एटमॉस्फेयर में एक्सपोज करोगे तो आप ये देखते हो कि गोल्ड कभी भी आपका कोरोड नहीं करेगा, ठीक है। तो gold does not corrode because it is highly unreactive metal, क्योंकि बहुत ही हाईली अनरिएक्टिव मेटल होता है बेटा जो अनअफेक्टेड रहता है by air, water vapour, other gases in the atmosphere. तो कुछ भी कर लो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। Gold does not tarnish and retain their lustre. Gold कभी भी टार्निश नहीं होता, मतलब डल नहीं होता और अपनी जो लस्चर है उसकी चमक है उसको बरकरार रखता है। तो गोल्ड कोरोड नहीं होता है, therefore gold ornaments look new even several years of use. तो आप देखते हैं आपकी मम्मी कितने टाइम से गोल्ड यूज कर रही है, सेम चेन पहन रखी है, सेम इयरिंग्स पहन रखे हैं, बहुत टाइम से पहन रखे हैं, नहीं पड़ रहे हैं ना काले, क्यों पड़ेंगे? क्योंकि बहुत अनरिएक्टिव है, गोल्ड को फर्क नहीं पड़ता, समझ गए। So gold is use to make jewellery because of its bright shiny surface. तो गोल्ड को हम लोग एक तो अनरिएक्टिव है इसलिए हम लोग इसको ज्वेलरी बनाने में यूज करते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा शाइनी भी होता है और हाई रेजिस्टेंट होता है corrosion के लिए। Platinum is another metal which is highly resistant to corrosion. तो प्लेटिनम को भी ज्वेलरी बनाने में यूज किया जाता है, मोस्ट एक्सपेंसिव आप बोल सकते हैं मेटल होता है ये। Platinum also dissolve only in aqua regia. और मैंने आपको एक बात बताई थी बेटा कि ये एक्वारीजिया बताया था ना मैंने आपको, एच एन ओ थ्री और H C L, concentrated H N O three और एच सी एल का मिक्सचर होता है, उसमें जब आप इसको डालते हैं गोल्ड को तो गोल्ड को ये डिजोल्व कर देता है, ठीक है। जनरली वैसे ये रिएक्ट नहीं करता है एसिड से, गोल्ड प्लेटिनम ये एसिड से रिएक्ट नहीं करते हैं, बट जब आप इसको एक्वारीजिया में डालते हैं तो एक्वारीजिया इनको डिजोल्व कर देता है, तो आपको एक और एक अंदर से एक न्यू लेयर मिल जाती है। बट सुनार उसमें भी धोखा कर रहा है आपके साथ, देख लो चीटिंग हो रही है, क्योंकि गोल्ड निकाला जा रहा है और वो गोल्ड बाद में यूज किया जा रहा है कहीं ना कहीं, देख लेना, ठीक है। So platinum is use to make jewellery because of its bright shiny surface and high resistance to corrosion. तो मतलब कि आपका हम ये देखते हैं प्लेटिनम जो होता है व्हाइट मेटल होता है जिसका सिल्वरी शाइन सरफेस होता है। तो मतलब प्लेटिनम, गोल्ड, सिल्वर इन सबको किस लिए यूज किया जाता है बेटा? इन सबको ज्वेलरी बनाने में यूज किया जाता है। अब मैं आपको बता दूं जरा मैंने कितने कितने मेटल्स का आपको क्या पढ़ाया है बेटा, corrosion पढ़ाया है। तो हमने यहाँ पे क्या क्या देखा, हमने देखा यहाँ पे आपका सबसे पहले देखा था आयरन का, किसका देखा था? आयरन का देखा था, ठीक है। तो आयरन में हमने क्या देखा था, तो स्टूडेंट आयरन में क्या होगा, अब आपको आयरन की पता है, आयरन में होती है रस्टिंग। तो कैसे होती है रिएक्शन लिखेंगे सबकी। आयरन जो होगा बेटा वो किससे रिएक्शन करेगा, मॉइस्चर से। मॉइस्चर में वाटर और ऑक्सीजन, वाटर ऑक्सीजन नहीं नहीं उल्टा है, ऑक्सीजन और water, this is moisture here. और रिएक्शन होगी तो बेटा क्या होगी, यहाँ पे ये बनेगा आयरन का oxide, F E two O three dot X water, this is hydrated iron oxide, this is hydrated iron oxide, iron oxide. और यही होता है बेटा आपका रस्ट, जो कैसा होता है, रेडिश ब्राउन, रेडिश ब्राउन, ठीक है, डन, ओके। इसका प्रिवेंशन मैंने आपको क्या बताया था, वही इसका प्रिवेंशन आप याद रखेंगे, आयरन का प्रिवेंशन नहीं, रस्ट का प्रिवेंशन, ठीक है। तो मैं पूरी बता रही हूँ बेटा, इसके बाद आप इसको कर लेना, फिर हम लोग क्वेश्चन आंसर वाला पार्ट करके खत्म कर देंगे सेशन, ठीक है। तो प्रिवेंशन है इसका, ठीक है, तो प्रिवेंशन क्या रहेगा बेटा आपका? इसका प्रिवेंशन रहेगा ऑयलिंग, ग्रीसिंग, पेंट, गैल्वनाइजेशन जिसमें हम जिंक की कोटिंग करते हैं, क्रोमियम और टिन की plating, tin and chromium plating. और आप क्या कर सकते हैं, आप स्टेनलेस स्टील यूज कर सकते हैं, स्टेनलेस स्टील, ठीक है, स्टेनलेस स्टील जिसमें हम देखते हैं क्रोमियम और निकल को हम यूज करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो दिस इज फॉर आयरन, ये किसके लिए हो गया बेटा? ये आयरन के लिए हो गया। हम लोग देखेंगे नेक्स्ट, नेक्स्ट के लिए था आयरन के बाद था एल्यूमिनियम का। तो एल्यूमिनियम मेटल जो होता है इसके साथ भी corrosion होता है, ठीक है, बट ये कैसे बच जाता है बेटा? ये बच ऐसे जाता है कि एल्यूमिनियम जो होता है किससे रिएक्शन कर जाता है बेटा? मॉइस्चर से रिएक्शन कर जाता है, ठीक है। तो ओवरऑल रिएक्शन मतलब पूरी बता रही हूँ मैं, एक फाइनल रिएक्शन लिख रही हूँ यहाँ पे। तो A L two O three और साथ में आपकी हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जाती है। तो दिस इज एल्यूमिनियम ऑक्साइड। क्या होता है बेटा? ये हो जाता है आपका एल्यूमिनियम का ऑक्साइड। ओके डन। एंड ये करता है, ये प्रिवेंट कर जाता है किससे? For further corrosion, further corrosion से प्रिवेंट कर जाता है। एल्यूमिनियम का बताया था, फिर मैंने किसका बताया था? कॉपर का बताया था, है ना। कॉपर में हम लोग क्या देखते हैं बेटा, जो कॉपर होता है वो रिएक्शन कर जाता है किससे? मॉइस्चर में प्रेजेंट सी ओ टू, ऑक्सीजन और वाटर से। और यहाँ से क्या बना लेता है बेटा? यहाँ से बना लेता है आपका C U C A three copper carbonate और सी यू ओ एच का whole twice. And this is greenish in colour, जो कोरोड करता है कॉपर को, ठीक है। फिर और किसका बताया था मैंने? सिल्वर का बताया था, सिल्वर। तो सिल्वर का क्या सीन है? सिल्वर का सीन ऐसा है कुछ, एजी जो है ये हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ रिएक्शन करेगा जो प्रेजेंट होती है, और यहाँ से क्या बना लेगा बेटा आपका ए जी टू एस और साथ में आपका, अ, हाइड्रोजन गैस अलग हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपकी रिएक्शन रहेंगी बेटा, और इनके, अ, प्रिवेंशन भी आपको पता है, गोल्ड और प्लेटिनम नहीं करेंगे, गोल्ड और प्लेटिनम मतलब रिएक्शन ही नहीं देंगे, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो आप इसका। Okay done. So which of the following method is suitable for preventing an iron frying pan from rusting, ठीक है। ये बोल रहे हैं बेटा, क्वेश्चन ये है आपके लिए कि आपको आयरन फ्राइंग पैन को रस्ट से बचाना है, तो आप कौन से मेथड को यूज करेंगे? Applying grease, applying paint, applying a coat of zinc और ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। तो ये बोल रहे हैं आप क्या करेंगे, आप जिंक ग्रीस को अप्लाई करेंगे, पेंट को अप्लाई करेंगे, या जिंक की कोट को अप्लाई करेंगे, या फिर सबको अप्लाई कर देंगे। तो स्टूडेंट इसका तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा? देखो जो मोस्ट, uh, सुटेबल मेथड रहेगा यहाँ पे वो रहेगा आपका applying a coat of zinc, क्योंकि मैंने आपको एक चीज़ बताई थी बेटा, बर्तनों में हम लोग इसको यूज कर लेंगे, ठीक है, यूटेंसिल्स वगैरह में लें, which is called galvanization. Please note that we can not apply grease, हम लोग ग्रीस अप्लाई नहीं कर सकते बिकॉज वो खाने को स्पॉइल कर देगा। जो खा-, जब हम फ्राइंग पैन के अंदर खाना बनाएंगे तो वो खाने को स्पॉइल करेगा। We can also not apply paint because it will gradually come out, uh, with a frying pan is heated on a gas stove during the cooking of a food. तो मतलब कि ये जो दो मेथड है ना, ग्रीस अप्लाई करने के और ऑयल अप्लाई करने के, तो बेटा ये तो, और पेंट अप्लाई करने के बेटा ये तो फेल ही है। क्यों? क्योंकि जब आप खाना बना रहे हो यार, आप खाना बना रहे हो तो मतलब खाने में आप क्या आ, ऐसा बनाओगे खाना कि आप वो अप्लाई करोगे और वो सारी चीज़ें निकल जाएं? नहीं कर सकते ना आप ऐसा, ठीक है। तो आपको ऐसी चीज़ें नहीं करनी है, ठीक है। आपको खाना बनाना है तो आप क्या यूज़ करो वहाँ पे, गैल्वनाइजेशन के प्रोसेस को यूज़ करो। गैल्वनाइजेशन में बेटा हम लोग क्या देखते हैं, गैल्वनाइजेशन में, गैल्वनाइजेशन में हम लोग देखते हैं कि जो आपका जिंक होता है वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके क्या बना लेता है, जिंक ऑक्साइड। क्या बनाता है बेटा वो, वो जिंक का ऑक्साइड बनाता है। तो zinc react with oxygen to form a zinc oxide, ठीक है। एंड दिस जिंक ऑक्साइड ये फर्दर corrosion को रोक देता है, ठीक है। It prevents further corrosion, further corrosion of iron. Iron को ये कोरोड ही नहीं होने देगा आगे, ठीक है। समझ में आ गया? आप इस सेक्शन को लिख सकते हैं बेटा, जल्दी से आप इस सेक्शन को लिख लीजिए, लिख लीजिए, ओके लिख लिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Next, food can are coated with a tin and not zinc because, जो फूड कैन्स होती हैं बेटा आप उनको टिन से कोट कर रहे हैं, जिंक से क्यों नहीं, ठीक है। टिन से कर रहे हैं, जिंक से क्यों नहीं? आपको पता है zinc is costlier than tin, zinc has higher melting point than tin, zinc is more reactive than tin. Zinc, अब याद करो, please stop calling me a zebra instead of trying to see, मतलब कि टू लर्न। तो मतलब कि हम यहाँ पे क्या देखते हैं बेटा, zinc is more reactive than tin. मतलब इस रिएक्टिविटी सीरीज को याद करोगे बेटा तो आप यहाँ पे ये देखोगे कि जिंक ऊपर आता है और टिन नीचे आता है, ठीक है, टिन नीचे आता है। तो आपको पता है भैया आप ऐसी कोटिंग चढ़ाओ जो कम रिएक्टिव हो। अब जिंक यूज कर लो तो जिंक रिएक्ट कर जाएगा ना, तो हम क्या देखते हैं बेटा, हम लोग फूड केन्स को आ, किससे, टिन से कोट करते हैं, ठीक है, जिससे क्या हो सके बेटा, जिससे प्रिवेंशन हो सके, किस चीज का प्रिवेंशन हो सके, हो सके किस चीज का, कि रिएक्शन जल्दी से ना हो जाए, मतलब जिंक आपका लेस रिएक्टिव, वो टिन आपका लेस रिएक्टिव होता है, तो हम लोग जिंक को यूज नहीं करते हैं यहाँ पे, ठीक है। समझ में आ गया वाला पॉइंट, ओके। नेक्स्ट है बेटा question number third, you must have seen tarnished copper vessel. आपने हमेशा सुना होगा कि कॉपर वेसल टार्निश हो गया, ग्रीन कलर की कोटिंग आ गई, क्यों आई? कॉपर कार्बोनेट कॉपर हाइड्रोक्साइड की वजह से आई वहां पे। हाँ, बीइंग क्लीन्ड विद अ लेमन, हम इसको लेमन से क्लीन करते हैं। Explain why these sour substances are effective in cleaning these vessels, क्योंकि स्टूडेंट ये क्या करेंगे, ये जो उसके ऊपर वो जो ग्रीन लेयर बनी है, क्या बनी थी, कॉपर ने रिएक्शन करी ऑक्सीजन मतलब कि मॉइस्चर में present C O two, O two and water से, ठीक है। तो जब रिएक्शन हो गई स्टूडेंट, तो हमने यहाँ पे क्या देखा, ये बनेगा आपका कॉपर कार्बोनेट साथ में सी ओ ओ एच का होल ट्वाइस, ठीक है। दिस इज क्या हो जाएगा बेटा ये आपका, दिस इज ग्रीनिश लेयर, ये है आपकी ग्रीनिश लेयर। तो जब आप एसिड से रिएक्ट कराओगे बेटा, हम ये देखेंगे वो एसिड इसको डिसॉल्व कर जाएगा, ठीक है, एसिड यहाँ पर डिसॉल्व कर जाएगा। क्यों कर जाएगा आप ये बात अच्छे जानते हैं, पहले आप इतने का स्क्रीनशॉट लो रिएक्शन का।
ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे बेटा, the sour substance such as lemon, इसमें एसिड्स होते हैं बेटा, जैसे सिट्रिक एसिड, तो वो क्या करेगा, these acid dissolve the coating of copper oxide of basic copper carbonate present on the surface of tarnished copper vessel and make them shining red brown again. अभी क्या करेगा बेटा, जब आप सार सब्सटेंस का यूज करेंगे, जैसे विनेगर का यूज कर लें या फिर आप लेमन का यूज कर लें, तो इनमें प्रेजेंट है एसिड, सिट्रिक एसिड, विनेगर, है ना, ये सारे एसिटिक एसिड। तो जब इनमें ये प्रेजेंट है बेटा, तो हम यहाँ पे क्या चीज़ देखते हैं, हम लोग यहाँ पे यही चीज़ देखेंगे कि ये एसिड उसको डिजोल्व कर जाएगा, और जब ये उसको डिजोल्व कर जाएगा बेटा, तब हम वहाँ पे क्या देखेंगे, तो वो जो लेयर है कॉपर कार्बोनेट की बनी हुई है ना, वो हट जाएगी। क्या वो हट जाएगी, समझ में आ गया? ठीक है, नेक्स्ट आते हैं question number fourth. A woman gave old and dull gold bangles to a goldsmith. Okay, एक वुमन है, उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपनी गोल्ड की बैंगल्स गोल्ड स्मिथ को दी for polishing to restore their glitter, के वापस से भैया उसकी जो चमक चली गई थी वो वापस आ जाए। The goldsmith dip the gold bangles in a particular solution. Goldsmith ने क्या किया, उस बैंगल को एक पर्टिकुलर सोल्यूशन में डाला और बैंगल स्पार्कल्ड लाइक न्यू, और बैंगल्स वापस से चमकने लगी बिल्कुल नई जैसी। But their weight was reduced drastically, but एकदम से उनका वेट भी कम हुआ। So can you guess the solution used in dishonest goldsmith? तो उस मक्कार गोल्ड स्मिथ ने क्या किया, बताइए क्या किया बेटा, उसने यूज किया एक्वारीजिया, एक्वारीजिया यूज किया। Aqua regia is made up of concentrated nitric acid and concentrated HCl. ठीक है, वैसे जनरली गोल्ड कभी रिएक्ट नहीं करता एसिड्स के साथ, बट जब एक्वारीजिया में आप इन दोनों को मिलाएंगे थ्री, वन इस टू थ्री के रेशियो में, तो स्टूडेंट आप देखेंगे यहाँ पे रिएक्शन हो जाएगी। और ये क्या करेगा, ये जो जिंक है उसको, वो जो गोल्ड है उसको डिसॉल्व कर देगा, और गोल्ड को डिसॉल्व करने की वजह से गोल्ड के ऊपर वो जो ऊपर वाली लेयर थी उसको जब वो डिसॉल्व कर देगा तो अंदर से एक नई लेयर रहेगी गोल्ड की जो अनरिएक्टिव है। ठीक है, तो मतलब हम यहाँ पे क्या देखेंगे बेटा कि आपका वेट इसलिए कम हो जाता है। तो मतलब ये डिसऑनेस्ट गोल्ड स्मिथ की हरकत थी। स्क्रीनशॉट लो, तो इसलिए तो बोल रहे हैं सुनार, सुनार ने क्या किया, वहां पे धोखा कर दिया। तो जब dishonest dipped the gold bangles in aqua regia solution which contain one part of concentrated nitric acid and third part of concentrated hydrochloric acid by volume. Aqua regia dissolved a considerable amount of gold bank, uh, gold from gold bangles. Aqua regia क्या करेगा, एक considerable amount dissolve कर देगा gold bangles में से and hence reduced their weight. और हम ये देखेंगे उसका weight जो है वो drastically कम हो जाएगा। The dishonest goldsmith can recover the dissolved gold from aqua regia by suitable treatment. और वो जो dissolved gold था ना बेटा, वो goldsmith आराम से बाद में recover कर लेगा। मतलब कि उसने क्या करा, उसने एक्वारीजिया में डाल के सोना कमा लिया और साथ में पैसे भी कमाए होंगे उस सर्विस के जो उन्होंने दिया है उनको धोखा करने वाली। तो स्टूडेंट इसी के साथ आपके सेशन को मैं यहीं पर ही एंड कर रही हूँ। मैंने पूरी तरीके से corrosion आपके दिमाग में डालने की कोशिश करी, आपको चमका दिया है। अगर चमक चुका है तो इसी बात पर रेड हार्ट भी चमका दीजिए। और स्टूडेंट्स आपको पता है कि Magnet Brains आपको हाई क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड कराता है बेटा। अगर आप लोग cbse बोर्ड से आते हैं, हम आपको केजी से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की free of cost classes provide कराते हैं। और अगर आप लोग स्टेट बोर्ड से आते हैं जैसे कि MP board, UP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस।
स्टूडेंट्स, अगर आपको ई बुक्स एंड E-Notes चाहिए उसका लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाइए और जल्दी से ग्रैब करिए। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं through YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. इन सब के थ्रू आप हमें जल्दी से फॉलो भी कर लीजिए। अब मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट सेशन में, जहां पे हम लोग डिस्कस करेंगे बेटा अलॉयज को। जब तक बने रहेगा मेरे साथ Magnet Brains पर। Thank you so much.